नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश। आज के वीडियो में आ, मैं आपको बताने वाला हूं कि पेट दर्द, ABDOMINAL PAIN या COLIC के लिए नाइन बेस्ट जो HOMEOPATHIC MEDICINES हैं वो कौन-कौन सी होती हैं। जो सिम्टम्स मैं आपको बताऊंगा उन सिम्टम्स के बेस पे आप इस दवा का उपयोग आ, अपनी पेट दर्द के लिए कर सकते हैं। जब भी कोई दवा लें तो हमेशा आपको याद रखना है उसको पैक मेडिसिन लेके आना है ताकि प्रॉपर उसके ऊपर दवा का नाम लिखा रहे और ताकि रिजल्ट आपको अच्छा मिल सके। ठीक है, तो पहला जो है आपको पेट में वायलेंट बहुत तीव्र दर्द होता है पेट में, लेकिन जो दर्द है आपका हाथ से दबाने पर, पेट को जैसे पेट में दर्द हो रहा है और आपने पेट को हाथ से दबा दिया, उसके बाद दर्द आपका कम हो जाता है। ठीक है, आपकी जो नाभि होती है इसे अम्बिलिकस बोलते हैं, वहाँ पर आपको दर्द होता है। ठीक है, बहुत तीव्र दर्द है, पेट दबाने से दर्द कम हो जाता है, तो मेडिसिन सोच सकते हैं आप कोलोसिंथ। कोलोसिंथ छः पावर के बारे में आप सोच सकते हैं। तो जब भी आपको पेट दर्द होता है और पेट दर्द होने पर पेट दबाने से दर्द कम होता है, ऐसा कुछ आपको लक्षण मिलता है तो आप कोलोसिंथ के बारे में सोच सकते हैं। या नाभि के आजू-बाजू दर्द होता है और दबाने से कम हो जाता है तो आप सोच सकते हैं कोलोसिंथ छः पावर के बारे में सोच सकते हैं। आगे बात करते हैं, आपका पेट दर्द होता है, ठीक है, अचानक से पेट दर्द होता है, ठीक है, और वो आज जो है दर्द जो है अपना स्थान बदलता रहता है। अचानक से पेट दर्द आएगा, हो सकता है राइट साइड आ रहा है, फिर लेफ्ट साइड आ रहा है, फिर बीच में आ रहा है। तो जो पेट दर्द है हो रहा है, अचानक से आता है, लेकिन वो अपना स्थान बदलता रहता है। और साथ में आप जब पीछे की ओर, पीछे की ओर ऐसे आप अपने बॉडी को करेंगे और पेट दर्द में कमी होती है तो आप सोच सकते हैं डायस्कोरिया। फिर से बता रहा हूँ मैं आपको, अचानक से दर्द आता है और जो दर्द है अपना स्थान लगातार बदलता रहता है और पीछे की ओर बेटर बेंडिंग बैकवर्ड, पीछे की ओर मूव होने पर आपका पेट दर्द कम होता है, तो डायस्कोरिया के बारे में आप सोच सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आगे बात करते हैं, आपकी कोई सर्जरी हुई है और सर्जरी होने के बाद, मतलब पेट की एब्डोमिनल, पेट वाली कोई सर्जरी हुई है और सर्जरी के बाद आपको पेट में दर्द बना रहता है, सर्जरी के बाद पेट में दर्द होता है, सर्जरी के बाद पेट दर्द की समस्या आपको आ गई है, तो आप सोच सकते हैं स्टेफाइसिग्रिया छः पावर में, स्टेफाइसिग्रिया छः पावर में आप सोच सकते हैं, बहुत अधिक इफेक्टिव दवा है। आगे बात करते हैं, बहुत अधिक खाना खाने के बाद यदि पेट में दर्द होता है, ओवर ईटिंग, ज़्यादा खाना खाने के बाद पेट में दर्द होता है, ये समस्या आपको हमेशा होती है कि ज़्यादा अपने ओवर ईटिंग कर लियो पेट दर्द होना लगता है, तो आप दवा सोच सकते हैं नक्स वॉमिका, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है नक्स वॉमिका छः पावर के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं ऑयली फूड खाने पर, पूड़ी खाने पर, समोसा खाने पर, कचौड़ी खाने पर, या शादी में आप गए वहाँ पर आपने ऑयली फूड खा लिया और उसके बाद पेट में दर्द हो रहा है, ऑयली फूड तेल वाली चीज़ खाने के बाद में पेट दर्द होता है, तो आप समझ जाइए आपको लेना है पल्सेटिला नाम का छः पावर की दवा ले सकते हैं, बहुत ही असरदार है। जैसे पुदीना हरा होता है, पुदीना हरा की दवा टैबलेट आती है, लाइक वैसी ही टैबलेट होती है। ये तो आपके घर में होनी ही चाहिए मेडिसिन। जब भी आप ओवर मतलब ऑयली फूड खाते हैं, तो जैसे आपके यहाँ कोई त्यौहार है, आपने खा लिया, शादी में गए, कोई पार्टी में गए, उसके बाद ये आप ले सकते हैं, बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं आपका जो है पेट दर्द होता है और आपको रुक रुक बहुत तीव्र है लेकिन स्पाज्मोटिक, मतलब आता है फिर जाता है, आता है फिर जाता है, अचानक से बहुत तेज़ दर्द होगा फिर चला जाएगा, फिर तेज़ दर्द होगा फिर चला जाएगा, मतलब एपिसोड्स में आपको आ रहा है, तो आप सोच सकते हैं मैकफॉस, मैकफॉस छः पावर के बारे में सोच सकते हैं। तीव्र दर्द लेकिन आता है फिर जाता है, फिर आता है फिर जाता है, हो सकता है पाँच मिनट रहा, फिर दो मिनट के लिए आया, फिर पाँच मिनट गायब हो गया, दो मिनट के लिए आया, पाँच मिनट गायब हो गया, ऐसे दर्द के लिए मैकफॉस सोच सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं ऊपर वाला, पेट के ऊपर मतलब नाभि के ऊपर यदि आपको दर्द होता है, नाभि के ऊपर, नाभि के ऊपर यदि आपको दर्द होता है तो आप सोच सकते हैं कार्बोवेज के बारे में। कार्बोवेज अपर एब्डोमेन में, मतलब नाभि के ऊपर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगली बात करते हैं नाभि के नीचे यदि आपका दर्द होता है तो आप लाइकोपोडियम के बारे में सोच सकते हैं। नाभि के नीचे दर्द होता है तो लाइकोपोडियम के बारे में सोच सकते हैं। और पूरे के पूरे पेट में दर्द होता है, पूरे पेट में दर्द लगातार बना होता है, तो आप सोच सकते हैं चाइना के बारे में, ठीक है। तो ये नौ इम्पॉर्टेंट homeopathic मेडिसिन हैं, जो लक्षण आपको मिलते हैं उसके अनुसार आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जब भी उपयोग करें तो ये सील पैक मेडिसिन आपको लानी चाहिए और इन दवाओं से आपको बहुत अधिक लाभ मिल सकता है यदि इसमें से कोई भी एक समस्या से यदि आप गुजर रहे हैं तो। इसके अलावा और कोई समस्या हो, सोराइसिस वाली, थायराइड की समस्या हो, स्किन की ट्रबल हो, टेस्टोस्टेरोन बढ़ाना है, सीमेन बढ़ाना है, स्पर्म काउंट बढ़ाना है, फीमेल ट्रबल है, पीसीओडी है, चेहरों में झाइयाँ हैं, झुर्रियाँ हैं, उन सब के लिए homeopathy दवा लेना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। नमस्कार।